हेलो फ्रेंड्स हमारे चैनल पे आपका बहुत बहुत स्वागत है आज यह वहला पैटन लेके आई हूं यह क्रोशिय का पैटन है फ्रेंड्स यह लेडिज का कार्डिकन पे जैकेट पे बच्चों के स्वेटर पे शॉल पे किसी भी प्रचेक्ट पे डालिए बड़ा फ्रेंड्स एक्तम सिंपल सा बैटन है जिसे बिगेर पी ट्राइ कर सकते हैं लेकिन बहुत सुंदर लगता है बनाने के बाद आगे बना के बताती हूं कैसे बना है तो फ्रेंड्स अगर आप मेरे चैनल पर पहले से हैं तो आपको बहुत बहुत शुकरिया और अगर आप मेरे बनाए हुई परचेक्ट अच्छे लग रहे हैं तो अपने फैमिली मेंबर्स में फ्रेंड्स सर्कल में जरूर शेयर किया कीजिए ताकि आपके साथ साथ वो सब भी एंजॉय कर सेके तो फ्रेंड्स फीडबैक देना मत भूलिए फीडबैक जरूर दिया कीजिए कि आ बेंडौ ända कर लेंगे और एज स्टीच लगा लेंगे १्रल्स से ईब बना लेनी है पर मैंने दो स्टीच छोड़कर तीसरे में इसां दो स्टीच लगा लीगे तो फ्रेंड्स एज्ट्स छोड़ेंगे और एक स्टीच ऐसे बनेंगे और next वाले में दूसरा stitch बनेगे फ्रेंट्स इन दोनों में ये फरक है ये भी दो stitch है ये भी दो stitch है लेकिन ये दोनों stitch same post पे हैं ये दोनों अलग लग हैं ये इस चीज का ध्यान रखना है और ये एक chain दो stitch छोड़े नीचे से same post पे दो stitch लगा लेगे फिर एक chain बना लेंगे और दो stitch छोड़कर यहां पे दो stitch लगाएंगे अलग अलग उसके पे इस तरह से फिर एक chain छोड़ेंगे एक chain कर लेंगे दो stitch छोड़ेंगे और edge stitch लगा लेंगे इस तरह से हमारी एक रोव बन जाती है ये दिखे next row पे आ लेंगे next row पे यहां पे दो chain और edge stitch लगा लेंगे अब यहां पे एक chain बनाएंगे और दीखे ये वाले जो stitch हैं दोनों अलग लग पोस्ट भी लगा रखें इनको कैसे बनाना है यहां से इस तरह से उठाना है और ऐसे बना लेना है फिर से दूसरे वाले को भी इस तरह से डबल क्रोश्या से बना लेना है फिर एक chain कर लेंगे और ये वाला stitch है जो इसको ऐसे ही दोनों के बीच में बनाना है से सेम बोस्ट भी दो starch फिर एक chain और ये वाले stitch आ गये हैं यहां पर तो इनको ऐसे आगे से बना लेंगे एक और दूसरे को भी दो फिर एक chain और दोनों यह सेम पोस्ट पे हैं तो दोनों के पीछ में बनाएंगे, दो स्टिच, फिर एक चेन बना लेंगे और एज स्टिच लगा लेंगे, यह दिखिये, दो रो हमारी कम्प्लेट होगे, नेक्स ट्रो पे आ जाते हैं, दो चेन, एज स्टिच दो, फिर एक चेन, फिर यह दोनों के बेज में, दो स्टिच, अब फ्रेंडस यह हमारी डिजाइन की उल्ती सैट है, डिजाइन हमारा इस तरफ से बन रहा है, यह हमारी परजेक्ट की सेती वाली सैट, तो क्या करना है यह है एक चेन बनाएंगे, इस तयाव से उठाये इज से ऐसे दूसरे बले को भी यहां से जो राइट साइड है हमारे डिजाइन की हमारे परचेक्ट की उसी तरफ से इसको बनाएंगे और जो यह है इसको सिंपल ऐसे ही बीच में दो स्टिच लगा लेंगे दोनों के बीचो बीच यह दिखेंगे फिर एक चैन अब यह देखिए इसको इस तरफ से बनाना है दूसरे बले को भी फ्रेंट से बनाना है यह देखिए नेक्स ट्रो पे आगया तो यह रो कैसे बनेंगी एक चैन बना लेंगे और यह वले स्टिच को ऐसे बनाना है यह हमारी फ्रेंट साइड है डिसाइन की हमारा प्रजेक्ट जो बन रहा है उसकी फ्रेंट साइड है तो इसको आगे से बनाएंगे फिर एक चैन बनाएंगे यह दो स्टिच यह वले लगा लेंगे फिर एक चैन बना लेंगे यह दिखिए यह हमारा फ्रेंट साइड है तो ऐसे इस तरफ से उठाएंगे फिर एक चैन यह हमारी डिसाइन की हमारा जो प्रजेक्ट बन रहा है उसकी उल्टी साइड है तो उल्टी साइड में धोड़ा सध्यान देना है कैसे बनानी तो स्टिच तो सिंपल ऐसे ही आएंगे सेम पोस्ट पे तो स्टिच लगा रहे हैं एक चैन यह रॉंग साइड है इनकी तो इस तरफ से बनाएंगे इसको कृड़ी हिर चमेएंगे उल्टी रहेँ़ यह देखिए, इसी तरह हमारा प्रजेक्ट आ गया के बनता चल जाएगा यह अब आप बना के देखिए, आपको कैसा लगता है, फीडबेक मुझे जुरूर दीचे, है थाऊच के देखिए, प्रज गया ऑग दीचे, हैंज फूर्वधता है।